हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class 10 चैप्टर circle का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में हमें दिया है, if from an external point P of a circle with centre O, two tangents PQ and PR are drawn such that angle QPR equal to 120 degree, prove that 2PQ equal to PO। तो यहाँ पर एक एक्सटर्नल पॉइंट है P और इससे यहाँ दो tangents खींची गई हैं और circle का centre जो है वो O है, और इस तरह से ये tangents खींची गई है कि इन दोनों के बीच में जो यहाँ एंगल बन रहा है, यानी कि QPR एंगल जो है वो 120 डिग्री का बन जाता है। हमें प्रूव करना है कि 2PQ PO के बराबर है। मैं सबसे पहले यहाँ लिख लेता हूँ कि मुझे यहाँ पर गिवन है कि एंगल QPR जो है वो 120 डिग्री है। बाकी हम ये जानते हैं कि यहाँ पर ये जो है 90 डिग्री का एंगल बनेगा क्योंकि radius is perpendicular to the tangent at the point of contact. तो मैं उसे लिख लेता हूँ। मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि angle OQP equal to angle ORP, ये दोनों ही 90 डिग्री होंगे। इसके अलावा हमें ये भी मालूम है कि जो एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट खींची जाती हैं वो इक्वल होती है लेंथ में, तो मैं उसका यहाँ रीजन लिख लेता हूँ। देखिए यहाँ पर हमें ये तो मालूम है कि एंगल QPR जो है वो 120 डिग्री है, लेकिन अगर हमें ये पता लगाना हो कि एंगल QPO कितना डिग्री है तो कैसे पता लगाएंगे? तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इन दोनों ट्रायंगल को एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम इसे निकाल पाएंगे। तो अगर देखें तो in triangle QPO and triangle ROP, इन दोनों ट्रायंगल्स के अंदर हम यहाँ देखें तो देखिए OQ और OR ये दोनों एक दूसरे के बराबर होगा। OQ equal to OR क्यों बराबर होगा? क्योंकि ये दोनों रेडियस है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ ये इक्वल रेडियस है, इक्वल रेडियाई। उसके बाद OP OP दोनों में कॉमन है, यहाँ पर यहाँ लिख लेते हैं कि ये कॉमन है। उसके अलावा PR और QP, यहाँ पर लिख लेते हैं पहले QP और PR, ये दोनों tangents हैं और tangents इक्वल होती हैं, tangents ऑफ circle. तो इन तीनों के बेस पर हम ये कह सकते हैं कि ट्रायंगल QPO कॉन्ग्रुएंट है triangle ORP, ORP लिखें या ROP लिखें एक ही बात है, ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं बाय एस एस एस, मतलब साइड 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 से। तो जब ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं, ये दोनों ट्रायंगल, तो इट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि एंगल QPO और RPO ये दोनों भी एक दूसरे के इक्वल होंगे CPCT से। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि हम ये कह सकते हैं कि एंगल QPO इक्वल होगा एंगल आर पी ओ के बाय सी पी सी टी। अब ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि angle Q P O plus angle R P O, ये दोनों जो है वो 120 डिग्री के इक्वल हैं, क्योंकि इसी से तो एंगल पी बन रहा है। देखिए क्यू पी ओ और आर पी ओ, इससे मिलकर ही तो एंगल पी बन रहा था, 120 डिग्री के इक्वल है। और यहाँ पर मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि Q P O plus angle, इसको भी मैं क्यू पी ओ लिख दूंगा क्योंकि एक दूसरे के बराबर ही है ये, तो इसको भी मैं यहाँ लिख रहा हूँ angle Q P O equal to 120 degree, यानी कि टू एंगल क्यू पी ओ जो है वो आ जाएगा 60 डिग्री इस तरह से। तो angle Q P O is equal to 120 upon two, तो काट के आ गया 60 डिग्री। अब आप जरा ध्यान से देखिए कि अगर मैं इस वाले ट्रायंगल को बाहर निकाल लेता हूँ, यानी कि क्यू पी ओ को, क्यू पी ओ को मैं यहाँ बाहर निकाल लेता हूँ या नीचे दोबारा से बना लेता हूँ ताकि वो यहाँ पे विजिबल हो तो इजी समझ में आएगा। तो मैं इसको यहाँ बना लेता हूँ कि इस तरह से बना हुआ है, ये मान लीजिए कि ये इस तरह से है, तो यहाँ पर है हमारा क्यू, ये ओ मान लेते हैं, ये है पी, तो ये इस तरह से बना हुआ है। तो इसके बिल्कुल जस्ट सामने जो है 90 डिग्री के सामने हमेशा होता है हाइपोटेनस, ठीक है। थीटा हमारा यहाँ है पी पे, तो इसके सामने होगा परपेंडिकुलर और ये हो जाएगा हमारे पास बेस। अब यहाँ पर देखिए angle Q P O 60 degree आया, तो यहाँ थीटा जो है वो किसके इक्वल हो गया, 60 डिग्री के इक्वल हो गया। तो 60 डिग्री के सामने यहाँ परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें तो, तो देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो इस तरह से लिखे जाते हैं, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, यानी कि sine cos tan cosec sec cot. तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर जो है वो टू पी क्यू पी ओ के बराबर लाना है, हमें ये लाना है ना, तो हमें पी क्यू और पी ओ देखना है। तो यहाँ पी क्यू देखें तो ये हो गया, ठीक है, और पी ओ देखें तो ये हो गया, मतलब ये दोनों जो हैं किस में आती हैं, तो ये तो बेस है हमारा और ये हमारा हाइपोटेनस है, तो बेस और हाइपोटेनस जो है वो कॉस में आता है, तो हम कॉस का यहाँ यूज कर लेंगे। तो और थीटा की वैल्यू जो है वो 60 डिग्री है, तो मैं इस तरह से लिख सकता हूँ कि इन ट्रायंगल पी क्यू ओ में कॉस 60 डिग्री जो कि होता है बेस अपॉन में हाइपोटेनस, तो यहाँ पर बेस अपॉन में हाइपोटेनस मतलब ये हो गया कि बेस हो गया पी क्यू और हाइपोटेनस हो गया पी ओ। तो कॉस 60 डिग्री किसके इक्वल होता है, ये होता है वन अपॉन टू के इक्वल। तो हम इससे अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ये हो जाएगा टू पी क्यू, ठीक है, और पी ओ को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा पी ओ। तो यही हमें प्रूव करना था, मैं यहाँ प्रूव कर दिया कि टू पी क्यू जो है वो पी ओ के बराबर है। तो यही देखिए प्रूव करना था हमें कि टू पी क्यू पी ओ के बराबर है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।